हम हमेशा से ये बात कहते आए हैं पराबुनों ने वही चीज करोडों डॉलर की रीसर्च करके पता लगाई है और मैंने सैंकणों हजारों लोग देखे हैं जो सिहत मंद हो जाते हैं अगर कोई चीज मेरी प्लेट पर आती है तो उसे महसूस करके मैं जान जाता हूँ कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना है आप आज कुछ खाईए और देखिए ये देखना सीखिए कि वो खाना खाकर आपका शरीर कितना चुस्त महसूस करता है एक सीधी सी चीज जिसके पीछे दुनिया पड़ी है अगर आप हमारे आश्रम में आएं तो लोग शारीरिक रूप से बहुत सक्रिये हैं वे बस सुबह दस बजे खाते हैं और फिर शाम को साथ बजे बस दो बार भोजन मुझे कितने डॉक्टर कह चुके हैं कि वे कुपोशन से मर जाएंगे ये हो जाएगा वो हो जाएगा आप ये कीजिए वो कीजिए जादतर दिनों में मैं सिर्फ एक बार ही खाता हूँ बस एक बार भरपूर खाता हूँ इतना ही डॉक्टर मुझे कह रहे हैं नहीं सद्गुरू आप इतनी आत्राएं करते हैं ये हो जाएगा वो हो जाएगा आपको चार घंटे में कम से कम एक बार खाना खाना चाहिए कुछ तो खाना चाहिए मैंने कहा मुझे अकेला छोड़ दीजे मैं ठीक हूँ पर अब अमेरिका की एक बहुत बड़ी युनिवरसिटी कह रही है रुक रुक कर उपवास कीजिए ये कोई बगवास नहीं है अच्छी चीज है लेकिन उन्होंने ऐसी चीज फिर से खोजी है जो हम हमेशा जानते थे अब हर कोई कह रहा है सोलह गंटे का अंतराल होना चाहिए फिर सभी बीमारियां ठीक हो जाएंगी हम इतने हजारों साल से क्या कह रहे थे हमाज में एक अपराधी की तरहा है हम सब के शरीर में होती है लेकिन उनकी संख्या जितनी होनी चाहिए अगर उससे बढ़ जाए या सब साथ मिलकर एक जगह जमा हो जाएं तो वे अपराधियों के गिरोह जैसी बन जाएंगी कोची में भी जेब कतरे होंगे मुझे यकीन है वे छोटे मुटे अपराध ही है जब अकेले या दो-तीन मिलकर काम करते हैं तो हम उन्हें गंभीरता से नहीं लेते हम उन पर ध्यान नहीं देंगे क्योंकि छुट-पुट चीज़ें होंगी पर मान लीजे ऐसे सौ लोग संगठित होकर अपराध करने लगें तो हम उन पर तूट पड़ेंगे क्योंकि हम जानते हैं अब वे समाज के लिए खत्रा है कैंसर की कोशिकाएं भी इसी तरह हैं अपराध ही जो यहां वहां घूम कर कुछ नुकसान पहुंचा रही है फिलहाल उनकी यही समस्या है कि वे बाकी कोशिकाओं के मुकाबले आठ से दस गुना ज्यादा खाती है तो अगर आप दो भोजन के बीच में परियाब तंतराल देते हैं तो उनमें से जादातर मर जाएंगी क्यूंकि वे जी नहीं पाएंगी हम हमेशा इसकी बात करते रही हैं लेकिन अब उन्होंने वही चीज करोणों डॉलर की रीसर्च करके पता लगाई है मैंने हजारों लोग देखी हैं जो सिर्फ इसलिए स्वस्थ हो गए क्यूंकि वे हर समय ठूंसते नहीं रहते जब पेट पहले से ही भरा हुआ हो योग केंद्र में लोग हमेशा शारे रिक रूप से सक्रिय रहते हैं तो दो पहर साढ़े तीन चार बजे तक हर कोई बहुत भूका हो जाता है उन्हें बहुत भूक लगी होती है लेकिन हम उसके साथ जीना सीख लेते हैं क्योंकि खाली पेट होना और भूका होना दो अलग चीज़े हैं भूक का मतलब है आपकी उर्जा गिरने लगी है पर खाली पेट होना अच्छा है योग विज्ञान में आज आधुनिक विज्ञान भी सहमत है लेकिन जो चीज़ हम अपने अनुभव से जानते हैं वहां तक पहुँचने के लिए आप लाखों डॉलर लगा देंगे क्योंकि रीसर्च का मतलब यही है कई लाख डॉलर खर्च कर देना ये ऐसा ही है पेट खाली होने पर भी दो से ढ़ाई घंटे के बाद हमेशा हमारा पेट खाली हो जाए तो हम हमेशा खाली पेट सोने जाते हैं लोगों को लगता है नीद नहीं आएगी वे सो सकते हैं औस तन 25 सालों में औस तन मैं बस ढ़ाई से तीन घंटे ही सोया हूँ इन चीजों से थोड़ा आलसी होता जा रहा हूँ और साढ़े तीन से चार घंटे सो रहा हूँ लेकिन मैं बहुत ज़्यादा यातराएं करता हूँ जब मैं ज्यादा यातरा कहता हूँ अगर मैं अगले कुछ दिनों की यातराओं के बारे में आपको बताओं तो आप खुरसी से गिर जाएंगे हाँ, मैं आपको बताऊं क्या नहीं, जरूरी नहीं है क्योंकि अगले दस दिनों में मैं पांच अलग-अलग देशों में जाऊंगा वहाँ पता नहीं कितने कारिक्रम होंगे हर तरह की कारिक्रम तो आप इस तरह सिर्फ इसलिए काम कर पाते हैं क्योंकि आप जरूरत से जादा नहीं खाते ये बहुत, बहुत महत्वपूर्ण है सभी दो बार खाते हैं मैं आम तोर पर एक बार ही खाता हूँ शाम साढ़े चार-पांच बजे क्योंकि मुझे प्लेट के सामने बैठकर ये सोचना पसंद रहीं कि कितना खाऊं मैं भरपूर खाना पसंद करता हूँ तो शाम को साढ़े चार-पांच बजे अगर मैं भोजन करता हूँ तो फिर मैं अगले दिन ही खाता हूँ क्या ये काफी है? क्या मैं ठीक लग रहा हूँ? हलो? क्योंकि शरीर में जो भी सुधार और शुद्धिकरन होना है उसके लिए पेट खाली होना चाहिए ये बहुत, बहुत महत्वपूर्ण है वरना कोशिकाओं के स्तर पर शुद्धिकरन नहीं होगा आपके अंदर चीज़ें जमा होती जाएंगी फिर आपको हर तरह की समस्याएं होंगी जब आप भोजन को चूते नहीं हैं तो आप नहीं जानते कि वो क्या है अगर भोजन चूने लायक नहीं है तो मैं नहीं जानता कि वो खाने लायक कैसे होगा तो हमें अपनी मा की बात नहीं माननी चाहिए थी और हमें अपनी उंगलियों से खाना चाहिए क्योंकि भोजन को चुकर हम उसके संपर्क में रहते हैं आप, आपके हाथों की सफाई पूरी तरह से आपके हाथों में है फोर्क की सफाई पूरी तरह से आपके हाथों में नहीं है ये सच है और इन हाथों का इस्तिमाल सिर्फ आप करते हैं, कोई और नहीं तो आपको पता है कि ये अभी कितने साफ या गंदे हैं जिबकि आप नहीं जानते कि फोर्क को किसने इस्तिमाल किया है, कैसे इस्तिमाल किया है और किस चीज के लिए इस्तिमाल किया है उन्हें बस टिश्यू से साफ करके आपको दे देना है और वो काफी साफ लगता है सबसे बढ़कर आप भोजन को महसूस नहीं कर पाते हमें पहली चीज ये सिखाई गई थी, कि जब भोजन सामने आए तो उस पर कुछ पल के लिए अपने हाथ रखो, बस महसूस करो कि भोजन कैसा है, अगर मेरी प्रेट पर कुछ आता है, तो उसे महसूस करके मैं जान जाता हूँ कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना जो मुझे नहीं खाना उसे मैं चक कर खारिज नहीं करता मैं बस उसे नहीं खाता क्यूंकि मेरे हाथ पहला स्थर है वे उस मायने में नहीं चकते जैसे जीब चकती है पर वे भोजन को जान लेते हैं भोजन को जानना पहली चीज है किसी इनसान को जानने के लिए आप उससे जाकर हाथ मिलाते हैं मैं आम तोर पर इससे बचता हूँ लेकिन यह अच्छी रणनीती है लेकिन जो भोजन आपका हिस्सा बनने वाला है सबसे पहली चीज आपके हाथ हैं अगर उसे आप नहीं भी छूते हैं तो बस वहाँ सचेतन होकर होने से साफ पता चल जाएगा कि भोजन आपके अंदर कैसा परताब करेगा ये भोजन इस दिन आपके अंदर जाना चाहिए या नहीं क्योंकि हर दिन आपका शरीर वही नहीं होता हर दिन, हर पल, ये अलग होता है अगर आप भोजन को महसूस करें तो आप जान जाएंगे कि आज इस भोजन को आपके अंदर जाना चाहिए या नहीं अगर इतनी जागरुपता आ जाती है तो हमें लोगों को ये बताने की जरूरत नहीं होगी कि उन्हें क्या खाना चाहिए हर बार के भोजन के लिए उन्हें तै करना चाहिए कि उन्हें उसमें क्या खाना चाहिए इसके लिए एक ही नुस्खा नहीं हो सकता कि यहीं आपको जीवन भर खाना है ऐसे मैं आप फंस जाएंगे, कि मैं सिर्फ यही खा सकता हूँ. अपने भोजन को चुनना और खाना, ये दोनों चीज़ें सचेतन होकर कीजिए. आप क्या खाते हैं? उतना ही महत्वपून है कि आप कैसे खाते हैं? जब मैं कहता हूँ कि आप कैसे खाते हैं, तो ये सभी जीवित चीज़ें हैं. उन में से हर एक का अपना जीवन था, चाहे वो सबजी हो, जानवर हो या पौधा हो, हर किसी का अपना जीवन था. अब आप उसे एक तरीके से भोजन बना दे रही हैं. तो आपको उसे चरम कृतग्यता के साथ खाना चाहिए. अगर आप अपने भोजन के प्रती एक खास कृतग्यता और आदर की भावना रखकर खाएंगे, जब मैं आदर कहता हूँ तो ये आपको अजीव लग सकता है, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ. मान लीजी, हम आपको एक कमरे में बंद कर दें, और आपके पास पांच दिन खाने को कुछ नहोँ. अगर आपके सामने भगवान आ जाएं, तो आप क्या मांगेंगे? खाना? तो ये इतना ही महत्वपूर्ण है. आपको समझना चाहिए कि आपकी थाली में भोजन बस कोई पदार्थ नहीं है, ये कोई सामान नहीं है, ये जीवन है. ये आपके लिए जीवन निर्मान का पदार्थ है, तो आपको इससे वैसा बरताव करना चाहिए. अभी जब ये ठाली में है या बाहर कहीं है तो इसकी कोई खीमत नहीं है लेकिन जिस पल आप इसे खाते हैं तब ये आपका खून और मास बन जाता है अब अचानक ये बेश्कीमती हो जाता है हम ऐसे क्यों नहीं जीते हैं ये बहुत महत्वपून है कि जब ये आपकी ठाली में आए तो आप इसे अपने एक हिस्से की तरह देखें बहुत आदर के साथ आपको इसे खाना चाहिए अगर आप बस अपने खाने का तरीका बदल दें तो भोजन आपके अंदर बहुत अलग तरह से बरताव करेगा चीतना का यही मतलब है अगर लोग कहते हैं आपकी चीतना का आपके जीवन पर कोई असर नहीं होगा सिर्फ रासानिक संरचनाओं का असर होता है तो मुझे उनके लिए दुख होता है क्योंकि जीवन ऐसे काम नहीं करता मानव चीतना का हमारे संपर्क में आने वाली हर चीज़ पर गहरा असर होता है खासकर भोजन पर हम एक दूसरे जीवन को अपना हिस्सा बना रहे हैं जब हम ऐसा काम करते हैं तो यह बहुत महत्वपून है कि हम उसके साथ बहुत कृतग्यता और आदर का बरताव करें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अच्छी आदत और बुरी आदत जैसा कुछ नहीं होता आदत का मतलब है आप अचेतन होकर काम कर रहे हैं अगर आप अचेतन होकर काम करते हैं तो यह खराब चीज़ है क्योंकि इंसान होने के पूरे माइने यही हैं कि हम सचेतन होकर काम करने में सक्षम है इंसान होने की यही खुबसूर्ती है कि हम हर चीज चेतना पूरवक कर सकते हैं एक जानवर जो चीज अचेतन होकर करता है वही चीज हम पूरी चेतना में कर सकते हैं हम अचेतन होकर खा सकते हैं या हम सचेतन होकर खा सकते हैं? हम अचेतन होकर सांस ले सकते हैं या हम सचेतन होकर सांस ले सकते हैं? जो भी चीज हम कर सकते हैं, उसे हम सचेतन होकर भी कर सकते हैं. जिस पल हम चीतना में कारे करते हैं, अच्छानक वो बहुत परिश्कृत और शांदार दिखने लगते हैं. जब कोई चीतना पूरवक चलता और बोलता है, तो क्या वो एक सुन्दर इंसान नहीं बन जाता? हाँ या ना? बस इतना ही है. तो ऐसा क्यों है कि हम आदतें बनाने की कोशिश करते हैं, जैसे कि वो एक अच्छी चीज हो. आदत का मतलब है तैय तरीख के, जहां आपको सोचना नहीं होता, आपके सुभा उठते ही सब होने लगता है. नहीं, अपने जीवन को आटोमेटिक मत बनाईए. ये कुशलता नहीं है. ये मशीनी कुशलता है. इंसान का काम बुद्धिमानी और चेतना से काम करना है. कोई उससे मशीन जैसे काम करने की उमीद नहीं करता. तो बोजन की बात करें, बोजन को शरीर के लिए उपयोक्त होना चाहिए. जिसके लिए हम खाते हैं, ये शरीर के लिए है. जो बोजन आप खाते हैं, वो शरीर के निर्मान का पदार्थ है. सही भोजन क्या है? दुर्भागे से अभी ये ये बिलकुल गडबड हो गया है. पारमपरिक रूप से इस देश में हम समझदारी सिखाते थे. लेकिन हजारों साल से हुए हमलों की वजह से दूसरी तरह की भोजन परमपराईं आ गई हैं और आज राश्ट्रिय भोजन पीज़ा या पास्ता है. ये क्या है? कौन सा? मैं नहीं जानता. दोनों मुकाबला कर रहे हैं. तो हम भोजन के बारे में अपनी समझ खो रहे हैं. अब समय आ गया है कि हम सबसे अच्छी चीज़ पहचाने. अगर मैं इसके विस्तार में जाओं, तो ये लंबी प्रक्रिया हो जाएगी. लेकिन आपको भोजन को परखना चाहिए. बस जीब से नहीं, बलकि शरीर से भी. आप आज कुछ खाईए और देखिए. बस ये देखना सीखिए कि वो खाना खाकर आपका शरीर कितना चुस्त और फुर्तिला महसूस करता है. अगर शरीर को महसूस होता है कि वो कबर में जाना चाहता है, तो वो भोजन अच्छा नहीं है. अगर वो भोजन खाकर उसे लगता है कि जीवन जीना चाहिए, कौफी को छोड़ कर, क्योंकि वो तेजक है अगर खाना खाकर शरीर चुस्तर जीवन महसूस करता है, तो इसका मतलब है वो भोजन अच्छा है, शरीर उसे पसंद कर रहा है अगर आप कुछ खाते हैं और शरीर में सुस्ती महसूस होती है, तो उसका मतलब है कि शरीर को भोजन पसंद रही है, उसको उससे परिशानी हो रही है, इसलिए सुस्ती महसूस हो रही है तो बस इस आधार पर, मेरा मतलब है ये एक बहुती सीधा और आसान तरीका है